तो कैसे हो भाई लोग, I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। भाई Apple के AirPods Pro 2nd Generation, पहले इनके Unboxing करते हैं। भाई अगर आपको ये एक चीज़ जाननी है कि भाई इसमें जो सारे मोड्स आते हैं वो कैसे हैं, लाइक ट्रांसपेरेंसी मोड, इसका ANC कैसा है, एंड साथ में जो इसका एक नया मोड आया that is Adaptive Audio mode, वो है क्या एंड वो काम कैसे करता है। तो भाई सबसे पहले Unboxing करते हैं, मैं आपको सारे मोड्स बताऊंगा क्लियरली। अब आप बोलोगे कि भाई हमें ऐसा क्यों लग रहा है कि आपने ऑलरेडी Unboxing करी हुई है। गाइस देखो मेरे अंदर है चुल्ली बहुत गंदी वाली, मेरे को ये सुनने थे एंड ऑब्वियसली मैं आपको बिना सुने इसका Review नहीं दे सकता एंड डिटेल Audio Review के लिए सुनना पड़ता है। तो पहले मैं आपको दिखा दूं कि भाई इसमें क्या क्या है। तो मैंने बस थोड़े सुने थोड़े बहुत भाई, थोड़ी सी Unboxing कर ली थी, बाकी मैं आपके साथ कर लेता हूँ। यहाँ पे इसको करते हैं साइड में, पहले आप देख लो क्या क्या मिल जाता है। मैनुअल आपने देख ली है। एक मिलती है आपको यहाँ पे cable, that is a braided cable from Apple, type C तो लाइटनिंग केबल भाई, और यहाँ पे lightning port I mean braided cable है। क्वालिटी बहुत अच्छी है, क्वालिटी अच्छी मिलेगी because पच्चीस हज़ार देने के बाद भी अगर क्वालिटी ना मिले ऐसा हो नहीं सकता है, it's Apple quality, ठीक है। दूसरा भाई आपको यहाँ पे मिलते हैं that is your buds. अगर आपके कानों का साइज़ ऊपर नीचे है एंड जो भी आपके कान में फिट बैठे, so you have three different sizes, extra small, small and large. तो इसको भी करते हैं साइड में। अच्छी पैकेजिंग लगी मुझे इसकी। सो डब्बे को करते हैं साइड में and here are your AirPods. Case जो है जनरेशन वन जैसा ही है और यहाँ पे आपको लगभग वेट भी वैसा ही है, बट क्या डिफरेंट आपको यहाँ पे मिलेगा, एक आपको मिल जाएगा भाई यहाँ पे लैनयार्ड हुक। बेसिकली यहाँ पे आप कोई स्ट्रैप डाल के, पतली स्ट्रिंग डाल के इसको आपको कैरी करने में ईजी रहेगा अगर आपको मतलब कुछ स्ट्रैप चाहिए तो, ठीक है। दूसरा डिफरेंस है गाइस यहाँ पे that is your speaker over here. इस केस में आपको स्पीकर मिलता है जो आपको हेल्प करेगा अपने एयरपॉड्स को इन केस अगर ये लॉस्ट हो जाते हैं, गुम जाते हैं, कहीं रह जाते हैं, ट्रैक करने का। ट्रैकिंग से एक बात और याद आई, अगर आपके एयरपॉड्स आपसे पेयर्ड हैं आपके फ़ोन से, अगर आप प्राइमरी ओनर हो इसके, तो डेफिनेटली जो कोई दूसरा बंदा पेयर करने वाला होगा तो आपके पास सारी नोटिफिकेशन आपके पास आएगी। तो दूसरा पहले बात करते हैं, यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाते हैं जो कि बेसिकली इसमें आपको ह्यूमन शेप मिल जाता है, that that will help you in precision tracking, जो बेसिकली उसमें असिस्ट करता है। और इसकी ट्रैकिंग बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है, आपको इतना पास उसके ले जाएगा, लाइक लीटर पास नहीं वहीं लेके जाएगा, ज़ीरो मीटर वन मीटर। तो that is a one thing. Lanyard hook is a second thing, और बैटरी इंप्रूव हुई है इसकी। अब इसको खोल के आपको दिखाता हूँ कैसे। और यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है and that is for your pairing mode. ये रहे आपके Apple Airpods एंड थोड़े से I am sorry for that, and here they are. So एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये है कैसे।
सेम वही चीज़ है ना। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ मिलती है, दैट इज़ कि यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो, छोटा सा सेक्शन दिख रहा है आपको बेसिकली, राइट, तो ये आपका वॉल्यूम के लिए, वॉल्यूम अप एंड डाउन करने के लिए you just have to slide like that and बहुत एक्यूरेटली काम करता है। मुझे काफ़ी फंक्शनल फंक्शनैलिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी एंड आपको हर जगह sensors and mic you can see. और सबसे बड़ी बात, they are really very comfortable. मैंने ये वाले बड्स लगाए थे, मैंने बड्स स्विच नहीं करे हैं, बट जो बड्स मैंने कान में लगाए थे मेरे कान में परफेक्ट आए हैं एंड उनकी स्टेम बहुत लंबे नहीं है and they fit very well, ठीक है। सो और टाइप सी चार्जिंग पोर्ट आपको यहाँ मिल जाता है। तो अब भाई हम बात करते हैं, Unboxing हो गई है, अब मैं आपको थोड़ा सा अपनी शक्ल से बोर नहीं करूँगा, but you have to see me, okay. तो भाई अब बात कर लेते हैं दैट इज़ कि इसमें फीचर्स की। इन्होंने इसमें लाइक एक ऑफ मोड, ट्रांसपेरेंसी मोड, और अगर आप इसका लेआउट देखोगे transparency mode, off mode, seriously off mode is nothing like कि बिल्कुल वो स्टॉक चल रहे हैं। उसके बाद आएगा ट्रांसपेरेंसी मोड, फिर आएगा Adaptive Audio, फिर आएगा आपका ANC। सबसे पहले बात करते हैं भाई ANC की। जब अगर आपका ANC ऑन है तो आस आस पास की आपकी सारी नॉइजेस ब्लॉक्ड हैं, और ANC इन्होंने लिखा हुआ है टू एक्स, तो मैं उसमें कुछ नहीं बोलूँगा कि टू एक्स है या वन एक्स है, मैं ये बोलूँगा कि इंडिपेंडेंटली मैंने सुना है, मैंने सोनी के एक्स एम फोर मेरे पास हैं, दे साउंड फैंटास्टिक। उनकी जो ANC है बहुत ही अच्छे लेवल की है। अगर इनकी बात करें, I am not comparing it with Sony X M four, but हाँ इनकी जो ANC है कमाल की काम करती है। मैं इसको पहन के बाहर गया शोर में, पार्क में, तो जो बर्ड्स की आवाज़ थी काफ़ी, मैं ये नहीं बोल रहा कि ख़त्म हो गई, no, it can not eliminate all those noise of birds chirping, but हाँ जो बर्ड्स चिपिंग की इंटेंसिटी इतनी थी तो वो इतनी रह गई, ठीक है। बट हाँ उसके अलावा जो लो एंड रम्बलिंग थी, उसके अलावा आसपास की जो नॉइजेज थी, लाइक uh, जो मोटर्स की आसपास जो गाड़ियाँ चल रही थी, सबकी आवाज़ इतनी बंद हो गई कि I was really feeling quiet that time कि सब कुछ शांत हो चुका है। तो नॉइज़ कैंसिलिंग इसकी भाई बहुत तगड़ी है, ठीक है। ये हो गया ANC। फिर जब ANC के बाद आप आते हो Adaptive Audio मोड पे, तो उसमें क्या है, उसमें ये है like it block 75% of the noise. क्योंकि मैं जिस एनवायरनमेंट में था, let me get you imagine कि आप सोचो कि आप हो, आप घर से बाहर निकले, you are on the road, आसपास ट्रैफिक चल रहा है, लोग थोड़ी बातें कर रहे हैं और ये सब है बेसिकली ट्रैफिक की नॉइज़, ठीक है, कार की नॉइज़, उनके टायर नॉइज़, ये सब। तो आपके Adaptive Audio में क्या होगा बेसिकली कि वो 75% वॉल्यूम काटेगा, ठीक है, एंड 75% वॉल्यूम में लाइक अगर आपने कोई Audio नहीं चलाया हुआ है ना, अगर आप डिफरेंस फील करने की कोशिश कर रहे हो like by switching again and again between transparency mode and adaptive audio mode, आपको डिफरेंस नहीं मालूम पड़ेगा। But the moment your music is playing on there, अगर आपका गाना चल रहा है उस पर बेसिकली और आप तब uh, उस पर स्विच कर रहे हो, तब आपको डिफरेंस फील होगा। मैं आपको एक टिप दे रहा हूँ, अगर आपको डिफरेंस फील करना हो बाय योरसेल्फ, ठीक है, तो उस टाइम पे जो गाड़ियों की आवाज़ थी वो थोड़ी सी और मिनिमाइज हो गई, मुझे थोड़ा सा एनवायरनमेंट ज़्यादा क्वाइट मिल गया। और हाँ, जो आपका ये वाला मोड है दैट इज़ Adaptive Audio, इसमें ये करता क्या है बेसिकली, इसमें ये specific sounds, for example like announcement हो गई या कहीं पे हॉर्न बजा, जो जो कि सडन आउटबर्स्ट हो, जो साउंड बेसिकली आपके नोटिस में आनी चाहिए, एंड लाइक कि जो नॉर्मल लेवल से ऊपर के साउंड है that you should be aware of, तो ये उसको पॉप कर देगा एंड आपका जो Audio है उसको बैलेंस करता हुआ। बट इसमें ये मानो अगर लेमन लैंग्वेज में कि ये 75% वॉल्यूम काटेगा। फिर जब आप थर्ड मोड पे आओगे that is a transparency mode, उस मोड में बेसिकली आपको 50% वॉल्यूम, आपकी 50% एनवायरमेंटल नॉइस कट जाएगी। बट हाँ, अब तक आपको ट्रांसपेरेंट हो जाओगे आप एनवायरनमेंट की नॉइस से, तो आपको बाहर की काफ़ी साउंड सुनाई देगी, गाड़ियों की noise, tyre noise, engine noise, आसपास उनके जाने की आवाज़ आती है वो सब आपको सुनाई देगी उस टाइम पे। और जैसे ही आप उसमें वापस आओगे अडेप्टिव में तो वो साउंड थोड़ी सी और मिनिमाइज हो जाएगी, और जब ANC पे आ जाओगे तो सब कुछ शांत हो जाएगा। तो आई होप अब आपको समझ में आया। और ऑफ कर दोगे तो you know that is stock. अब यहाँ पे एक चीज़ ये है कि ट्रांसपेरेंसी मोड जो है कीप्स ऑन किक इन कब, जब आप इसमें आपको दो मो-, तीन मोड्स और मिल जाते हैं जो कि आपको स्क्रीन पर भी दिख जाएंगे। इसमें से जो आपका कॉन्वर्सेशन अवेयरनेस मोड है, अगर ये ऑन है, चाहे आप किसी भी मोड पे हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आप, आप ANC पे हो या अडेप्टिव पे हो, the moment you start talking तो उस टाइम पे वो अपने आप ट्रांसपेरेंसी मोड पे आ जाएगा। एंड ट्रांस एंड दिस जो ये मोड है बहुत काम का है, कन्वर्सेशन अवेयरनेस मोड, बिकॉज अगर आपने बात करना शुरू किया, आप Music सुन रहे हो, कोई आपसे बात कर रहा है, तो वो Music धीरे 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 कम हो जाएगा। एंड ये मुझे काफ़ी यूज़फुल लगा, कोई आपसे बात कर रहा है और आप Music एकदम कम हो जाएगा, you don't have to lower the volume, automatically होगा। तो जैसे ही अगर ये आपका आपने ये मोड ऑफ कर दिया, जो कन्वर्सेशन अवेयरनेस मोड है, तब आप बेशक चाहे ANC पे रहो, अडेप्टिव पे रहो, और अगर आप बोल भी रहे हो, कुछ भी हो रहा है, बोल रहे हो बेसिकली आप, तो वो किक इन नहीं करेगा, वो शिफ्ट नहीं करेगा। बट अगर ये मोड ऑन है तो वो ऑटोमेटिकली उस पर आएगा, और the moment you stop talking तो वापस आप जिस मोड पे थे, ANC पे हो या आप चाहे अडेप्टिव पे हो, वो अपने आप वहाँ पे, वो अपने आप वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो भाई ये थे इसके फीचर्स। अब बात ये मैंने आपको सारा समझा दिया बेसिकली। तो ANC में सारी साउंड कट जाती है, आप उस पर अडेप्टिव पे आओगे तो 75%, ट्रांसपेरेंसी पे आओगे तो 50%। तो ये था भाई इसका। अब यहाँ पे भाई बात करेंगे हम एक चीज़ और जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी, लिटरली मुझे like I was like that's a good feature, that is spatial audio. अब भाई मैं यहाँ पे हो सकता है इसकी प्रोनाउंसिएशन गलत कर रहा हूँ, S P A T I A L, spatial audio. आप अगर सही जानते हो तो नीचे भाई पिंग कर देना कमेंट में कि भाई आपने गलत बोला, तो ये इसकी एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है, आई डोंट माइंड दैट. ये है क्या basically, it is a immersive experience of sound in a three D format, और आप कहो कि बस एक इमर्सिव और थ्री डायमेंशनल साउंड है लाइक बेसिकली। बट हाँ, साउंड की प्रोफाइल थोड़ी इसमें चेंज हो जाती है, अच्छे वे से होती है। इसमें क्या करता है बेसिकली, जब आप इसको ऑन करोगे तो it will do a face mapping. ये आपका फेस इस साइड से इस साइड से आपके कानों को ट्रैक करेगा कि वो कहाँ पे है, किस एंगल पे है, डायग्नोस करके फेस को मैप करके बेसिकली ये आपको एक Head Tracking, और आई विल से कि जब पूरा डायग्नोस कर लेगा ना तो it will give you a dynamic head tracking. अब अगर आपने गाना सुन रहे हो, अगर आपने वॉल्यूम जो बेसिकली वॉल्यूम की जो आपका ये, जो ड्रैग करने वाला बटन होता है, आई मीन जो ऑप्शन होता है, इसको आप उस पर आप क्लिक करके रखो, ये आपके स्क्रीन पॉपअप हो जाएगा इस तरीके से। देन यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, फिक्स्ड और Head Tracking. Head Tracking में है क्या बेसिकली, फिक्स में ये है कि जैसे आपकी साउंड है वो वैसे ही आ रही है, लाइक आप कहीं भी जैसे बैठे हो, कहीं पर भी हो, कोई मूवमेंट करो, साउंड वैसे ही आएगी और इमर्सिव आएगी, थ्री डी साउंड आएगी, अच्छी रूमी साउंड आती है। बट जैसे आपने Head Tracking ऑन किया, जो इसका मेन फीचर है, उसमें क्या होगा, आपने जिस डायरेक्शन में अपना सर टर्न किया, लाइक अगर आपने यहाँ टर्न किया तो जो आपका राइट टर्न किया तो लेफ्ट वाले ईयरबड में आपकी साउंड ज़्यादा आएगी, एंड अगर आपने लेफ्ट टर्न किया तो आपके राइट वाले में साउंड ज़्यादा आएगी। तो that is a head tracking. ये फीचर मुझे अच्छा लगा कि अगर मैं जैसे यहाँ टर्न कर रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे आवाज़, तो it is a good touch. अब बात करते हैं भाई बैटरी लाइफ की। बैटरी लाइफ पहले से थोड़ी सी इंप्रूव्ड है, छः घंटे का बैकअप ओवरऑल मिलता है। ओवरऑल आई मीन कि अगर आप एक बार में यूज़ कर रहे हो तो, and with the case thirty hours max आपको मिल जाती है भाई मैगसेफ चार्जिंग, इसके अंदर मैग्नेट है, एंड अगर आपके पास मैगसेफ चार्जर है तो यू कैन कनेक्ट दैट.
और इसमें चार्ज
और बैटरी बैकअप इसका काफ़ी अच्छा है। एंड इसमें आपको मैंने बताया दैट is, मैंने आपको बताया कि इसमें आपको बिल्ट इन स्पीकर मिल जाता है, that is a good thing.
एंड जैसे
तो और वो गुड थिंग नहीं, वो बहुत अच्छी चीज़ है। एंड इसमें जो प्रिसीजन, जो ट्रैकिंग है वो बहुत प्रिसीजन वाली है और बहुत एक्यूरेट है एंड डिटेल्ड है। ये आंडू पांडू ट्रैकिंग नहीं है कि बस वो दिखा दिया कहाँ पड़े हैं, वो आपको एग्जैक्टली वहाँ तक लेके जाए। और स्टेम पे आपको volume button up, like volume का टच मिल जाता है अप एंड डाउन करने के लिए।
जाएगा।
एंड लास्ट में there is a lanyard hook, जो मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता दिया, एक हुक वगैरह लगाने के लिए। सो भाई ये है, लाइक मैंने आपको सब सारे फीचर्स ऑलमोस्ट काउंट कर दिए, पर छोटे मोटे फीचर्स और रह गए होंगे, दे आर नॉट फीचर्स. मैंने आपको जनरली सब कुछ जो बेसिक जो इसकी मेन चीज़ें हैं मैंने आपको बता दी हैं भाई। अब बात करें थोड़ी सी साउंड की, बिकॉज साउंड मैं चाहता हूँ मैं डिटेल में बात करूँ आपसे, बट ये अब अगर ये वीडियो देख रहे हो आप बोलोगे भाई ने साउंड नहीं बताई तो क्या करा फिर, तो साउंड कैसी है? साउंड इसकी रियली में भाई बहुत अच्छी है। लाइक मतलब मैंने एक्सपेक्ट, मेरी एक्सपेक्टेशन से साउंड थोड़ी ऊपर ही है, बट हाँ this this sound is, I don't think it is for bass lover. मैं इसका एक Review और लाऊंगा भाई प्योर साउंड के लिए, जिसमें मैं बहुत सारे गाने, बहुत सारे जॉनरा हिट करूँगा, बट अभी for the for now sound अच्छी है, it is not greatly bass emphasized. जो टिप्स मैंने लगाए थे, हो सकता है अगर मैं थोड़े बड़े टिप्स लगाऊं जिससे मेरा वैक्यूम और ज़्यादा अच्छा बन जाए। ऑल्दो ये वैक्यूम मेरे कानों के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट था, I was not feeling air coming in और एयर कमिंग, लाइक मुझे अच्छा वैक्यूम फील हो रहा था, ठीक है। तो मुझे बेस हैवी नहीं लगे इतनी ज़्यादा ये, और मुझे यहाँ पे थोड़ा सा लाइक बेस की फॉर्मेशन, बेस की थोड़ी सी इंटेंस क्वालिटी अच्छी है, इंटेंसिटी एंड जो बेस का लाइक बोलते हैं ना कि बेस कितना कवर कर रही है एंड बेस में डेप्थ कितनी है, डीप कितनी है और लाइक बेस का पंच कितना है, तो मुझे इंटेंसिटी एंड पंच जो है ना वो थोड़ा कम लगा। But on the same side I will say it is a good thing कि bass heavy headphones, earphones I mean आपको कम प्राइस पे बहुत सारे मिल जाएंगे यार, पाँच हज़ार छः हज़ार में आपको कितने ऑप्शंस मिलते हैं। That is only meant for bass and they are they have a bass heavy profile like a V shape. This one is not a V shape at all. I will say कि इसमें बेस का अमाउंट डिसेंट है, बेस लवर्स के लिए नहीं है, एंड और इसमें जो मिड्स हैं they are really good, like transparent हैं, they are clear bit forward and उनमें रिचनेस बहुत अच्छी आती है because they have a treble infuse in it, जो like they are not dry and they are natural at the same time. मतलब कि वो बहुत नेचुरल फील करते हैं और मीठे हैं, लाइक उनमें थोड़ी सी ट्रेबल है, थोड़ी सी हिसिंग होती है जो कि मुझे अच्छी लगी, वो ड्राई नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। और अगर आप बात करोगे हाइज की, highs are really clear, crispy and sharp. Treble part में लाइक uh, मिठास बहुत ज़्यादा अच्छी है, like I can feel the highs in that. और बोलूँगा कि हाँ दे ये थोड़ी सी ट्रेबल लिटिल बिट एलिवेटेड है, बट बहुत अच्छे वे से, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा हिसिंग हो रही है या बहुत ज़्यादा ओवर क्रिस्पी हो रही है, नहीं, treble is really nicely modulated. और तबलों की साउंड, पियानो की साउंड बहुत अच्छी है। हाँ, एक चीज़ मुझे इसमें थोड़ी सी लगी कि इसका जो साउंड स्टेज है वो थोड़ा नैरो है, लाइक like, थोड़ी सी ये अगर कर सकते हैं लाइक इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह थोड़ा वाइड बजते, थोड़ा पीछे होते, एक लोकेशंस होती, वो मुझे थोड़ा सा कमी लगी वहाँ पे कि sound stage is bit on a weaker side, but overall sound बहुत कमाल किया यार। And I was really enjoying because मुझे क्रिस्पी साउंड, ट्रेबल और it is not crazily crazy treble oriented, but हाँ इसमें आपको अच्छी खासी ट्रेबल की इंटेंसिटी मिल जाएगी। सो ट्रेबल पार्ट बहुत अच्छा है, bass is on a moderate side and vocals are rich, natural and they are not dry as well. So ये था भाई एक शॉर्ट Review साउंड का। आई होप आपके लिए इनफ, आपको साउंड बहुत प्यारी है भाई। Like for the price they are offering a great sound. ANC बहुत बढ़िया काम करता है, फीचर्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, Apple के साथ गजब पेयर होता है, बैटरी बैकअप अच्छी है और कंफर्टेबल बहुत है। मैंने कंफर्ट की बात करता हूँ भाई, कंफर्टेबल रियली में बहुत कंफर्टेबल है ये। एंड आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, थोड़ा सा लंबा हो गया, I am sorry for that. And stay tune guys, कोई भी डाउट या कोई भी क्वेरी लगे नीचे पूछना कमेंट सेक्शन में। Again thanks for watching.